गुट मॉर्निंग स्टुजेंट्स, आज रिए रिदिंग चैप्टर 16 दा युनाइट नेशन्स, इन दिस चैप्टर टूदे वी विल रीड अजैंसी ऑफ दा यूएन के जो युनाइट नेशन की अजैंसी हैं, ओके, दा वेरिये स्पेशिलाइज अजैंसी वर्क विद दा युनाइट नेशन जैट नेशन्स, बहुत सी अजैन्सीज हैं, जो संजुक तराष्टर के साथ काम करती हैं, युन फैंसी संजुक तराष्टर हैं, इसकी तोटल कितनी अजैजैन्सी हैं, 15. All these agencies aim to maintain peace, eradicate diseases, and health-related problems and encourage peace among the country. जे जो अजन्सीज हैं इनका मेन मकसद है एम है वर्ल्ड में शांती बना ही रखना eradicate diseases जे जो diseases हैं रोग हैं उन्हें properly wipe out करना and health related problems हैं जो उन्हें भी दूर करना and encourage peace among countries और जो देश हैं वर्ल्ड में उन्हें क्या करना है शांती बना ही रखने के लिए encourage करना प्रोच साहित करना यह इनके मुख्य एमद हैं उके United Nations Educational Scientific and Cultural Organization and its short form is UNESCO UNESCO was established in 1946 यह जो UNESCO है उसकी स्थापना कब हुई 1946 को वो स्थापित हुआ its headquarter is located in Paris, France इसका जो headquarter है वो Paris में है फ्रांस में UNESCO aims to promote peace and security UNESCO का मुख्य एम क्या है शांती और सुरक्षा को उत्षाहित करना प्रोच करना इट हाइलाइट्स था इंपोर्टेंस ओफ हुमेन एजुकेशन यह में श्पैशिल अटेंशन कहां दिता है दा इंपोर्टेंस ओफ हुमेन एजुकेशन जो मुनुख्य शिक्षा है उसकी महत्ता पे इट आलसो एंकरजेज इंटरनेशनल कोपरेशन अमंग स्कॉलर्स आर्टिस्ट और साइंटिस्ट और यह किस चीज को प्रोच्षाहित करता है जो विद्वान हैं कलाकार हैं और वग्यानिय हैं उनका अंतराश्चे पदर पर आपसी सही हो गया है उसे वो प्रोच्षाहित करता है नेक्स्ट वन इस यूनीसेफ फुल फोर्म इस उनाइटर नेशन शिल्रन फ्न्थ इतवाज फोर्मट इन डिसेंबर 1946 यह काव फॉर्मेशन हुई इसकी 1946 को इसका मुख्य एम क्या है यह करता है प्रमोट के जो चाइल्ड और विमेंज हैं उनके जो राइट से हैं उनको इक्वली मिल सकी उके इट प्रोटेक्ट्ट साथ चिल्जर्ण्स राइट and also support their full participation in development okay the headquarter of UNICEF is located in New York City इसका जो headquarter है वो कहा है New York City में it provides long term humanitarian and developmental assistance to children and mother in developing countries also it provides aid for children in underdeveloped countries through various programs like healthcare and family and also child welfare it works towards the welfare of children by providing them education और यह क्या काम करता है it works towards the welfare of children by education बच्चों के क्लियान के लिए उन्हें शिक्षा भी परदान करता है in India UNICEF runs आंगनवाडी programs भारत में जो United Nations Children Fund है यह कहां कैसे काम करता है आंगनवाडी programs ठीक है जैसे हमारे गाउं में आंगनवाडी schools बने होई है ना इस मादियम से यह काम करते है okay students tomorrow we will read about the other agencies of the UN thank you students